दोस्तों, मैं अल्पना सरोज स्वागत करती हूँ आप सभी का swadisht bhojan चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको egg roll बनाना बताऊंगी। दोस्तों, अब आपको मार्केट जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब आप घर पे ही egg roll बना सकते हैं market jaisa. जो मार्केट में स्वादिष्ट egg roll मिलता है सेम उसी तरीके का आप घर पे बना सकते हैं अपने हाथों से। और जो अपने हाथों से बना के स्वाद खाने में आता है दोस्तों, वो कहाँ बाज़ार में आता है। तो चलिए दोस्तों, इसे हम फिर बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए दोस्तों यहाँ मैंने मैदा लिया है, तो आप मैदे को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम डालेंगे चीनी। ये मैंने लिया आधा चम्मच चीनी। चीनी से अच्छा सा फ्लेवर आता है और पराठे में कलर भी बहुत ही अच्छा आता है। आधा चम्मच नमक डालेंगे। आधा चम्मच से आप कम ही डालें, ज़्यादा नमक नहीं डालें दोस्तों। उसके बाद इनको अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच तेल रिफाइंड का। रिफाइंड के तेल डालने से अच्छे से मैदा मुलायम रहेगा दोस्तों, जब इसका डो बनेगा तो। अच्छे से मिलाने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छा से एक डो बना के हम तैयार करेंगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप नहीं भूलिएगा। और साथ ही दोस्तों, अभी तक इंस्टाग्राम और फेसबुक पे आपने हमें फॉलो नहीं किए हैं तो नीचे दिए आईडी पर आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं। अच्छे से मैदे को सानने के बाद दोस्तों इसे हम दो घंटे के लिए छोड़ देंगे रेस्ट पे, जैसे कि अच्छे से फूल के तैयार हो जाए। ढक देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैदे को मैंने दो घंटा ढका था, ये अच्छे से तैयार हो गया है, फूल भी गया है, थोड़ा सा ऊपर से ड्राई हो गया हवा लगने की वजह से। तो इसे हम अच्छे से इस तरीके से मसल देंगे, जैसे कि अच्छे से नरम भी हो जाएगा। तो यहाँ देखिए दोबारा से अच्छे से नरम हो गया है। अब इसमें से हम एक लोई तोड़ेंगे, इस तरीके से थोड़ी मोटी लोई हम तोड़ेंगे। ऐसे गोल गोल करके रोटी के जैसे इसे हमें बेलना है पूरा। ये देखिए इस तरीके से। दोस्तों, बहुत ही आसान है egg roll बनाना, आप घर पे बना सकते हैं। और बहुत लोग से क्या होता है दोस्तों, पराठे पे गलती हो जाता है। पराठा मेन होता है egg roll में, अगर पराठा अच्छा नहीं बनता है तो egg roll बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, स्वाद बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि market jaisa स्वाद नहीं आता है खाने में। पराठे में एक बात क्या करना है आपको, पराठा आपको पूरा नरम और सॉफ्ट बनाना है, पूरा अच्छा सा जूसी जैसे, मतलब पूरा नरम जैसा होता है। आप पाव रोटी खाते हैं, बिल्कुल एकदम नरम होना चाहिए, तभी जाके आपको egg roll खाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो उसके लिए आपको मैदे को बहुत ही लंबे समय तक सान के रख देना है अच्छे से फूलने के लिए। तो इस तरीके से आप रोटी जैसे बेल के चाकू से कट करके इस तरीके से रोल आपको करना है पहले। ये देखिए गोल गोल आपको बस घुमाना है, बहुत ही आसान है दोस्तों।
तो यहाँ देखिए, ये देखिए आइसक्रीम जैसा रोल हो गया पूरा। तो आपको इस तरीके से इसे दबा देना है यहाँ पे कोने में, उसको धीरे धीरे इस तरीके से आपको नीचे लाना है। ये देखिए, ये इस तरीके से आपको दबा देना है। ये देखिए, उसके बाद दोस्तों इस तरीके से दबाने के बाद आपको इसे रोटी के जैसा बेलना है फिर से। तो ये egg roll के पराठा बनके पूरी तरह से तैयार हो जाएगा। इस तरीके से करने से दोस्तों बहुत ही अच्छा सा लच्छेदार आपका एग वाला पराठा बनके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको दबाते हुए बेलना है। तो यहाँ पे आपको यह देखिए गोल गोल यहाँ पे मैंने इसे बेल दिया है। तो थोड़ा बड़ा ही आपको बेलना है क्योंकि ये बाद में ना धीरे धीरे पास आने लगते हैं। तावा मैंने चढ़ा दिया, अच्छे से लाल हो गया है। आपको अच्छे से धीमी आंच पे इस तरीके से सेकना है, पूरा लाल नहीं करना। उसके बाद इसके ऊपर से हम डालेंगे तेल रिफाइंड का, इस तरीके से लगा देंगे दोस्तों। ये देखिए धीमी आंच पे आपको सेकना है और क्या कहते हैं पराठा टाइट नहीं होने पाए इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। धीमी धीमी आंच पे आपको जल्दी जल्दी से इसे सेकना है और अच्छे से इसे पकाना भी है। मतलब सारी चीज़ें आपको करना है, बस इसे टाइट नहीं होने देना है, मतलब तगड़ा नहीं होने देना है, सॉफ्ट ही रहना चाहिए। पर इसे आपको पकाना भी है और धीमी आंच पे पकाना है और क्या कहते हैं कि इसे नरम भी आपको रखना है। ऐसे दबाते हुए आपको सेकना है, नहीं तो दोस्तों ये फूलने लगेगा। तो एक पराठा बन के तैयार हो गया, इसे निकाल के हम ढक देंगे, थाली में निकाल के रखते जाएंगे, ढकते जाएंगे। सारे पराठे बनाने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने देसी अंडा लिया है, एक बड़ी कटोरी में दो अंडे को हम तोड़ेंगे। तो उसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, इसको अच्छे से फेंटेंगे। तो यहाँ मैं दो अंडों का egg roll बनाऊंगी। अच्छे से जितना ज़्यादा अंडा रहता है दोस्तों उतना ही ज़्यादा egg roll खाने में टेस्टी लगता है। अच्छे से फेंटने के बाद तवे पर थोड़ा सा रिफाइंड तेल ऐड कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे जो अंडों को हमने फेंट के रखा है। चूल्हे की आंच हम मीडियम ही रखेंगे, पूरा लो मीडियम। तो ये देखिए डालने के बाद जैसे एक तरफ अच्छे से एक सेट हो जाएगा वैसे इसके ऊपर से हम पराठा रखेंगे। थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे इसे हम धीमी आंच पे पकने के लिए। और जैसे दोस्तों एक तरफ अच्छे से पक जाए तो आप इसे पलट दीजिए, इस तरह से दबा दीजिए चारों तरफ से, जैसे कि चारों तरफ अच्छे से चिपक जाए और सेट भी हो जाए अच्छे से। ये देखिए ये अच्छे से एक तरफ सेट हो गया, इसे पलटेंगे दूसरी तरफ। तो ये देखिए दोस्तों एक पराठा पूरी तरह से कंप्लीट है। अब इसे निकाल के हम प्लेट में रख लेंगे, थाली में। तो सर्व करने के लिए तैयार है। बचे हुए पराठे को हम सेक लेंगे। तो आप दूसरा प्रोसेस भी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से आप पराठा रखिए, नीचे थोड़ा सा तेल डाल दीजिए। उसके बाद इसके ऊपर से हम दोबारा से दो अंडों को हम फोड़ के नमक डाल के डाल देंगे और उसको हम फैला देंगे पराठों पे। एक को अच्छे से नहीं फैला रहेगा तो हम इस तरीके से फैला देंगे। उसके बाद इसे हम क्या करेंगे दोस्तों, इस तरीके से चिमटे से पकड़ के सारे एक को नीचे गिरा देंगे और जिस तरफ हमने एक को डाला था उसी तरफ से हम इसे पलट देंगे। ये देखिए ये दूसरा प्रोसेस है egg roll का। आप चाहे इस तरीके से बनाइए चाहे उस तरीके से, दोनों का स्वाद अच्छा आता है खाने में। तो जैसे हो जाएगा वैसे इसे हम निकाल के थाली में रख लेंगे।
तो तैयार हो गया, चलते हैं दोस्तों हम सर्व करते हैं। तो हम यहाँ पे एक पराठा रख लिए हैं, उसके ऊपर से हम रखेंगे खीरा, पतला पतला यहाँ पे मैंने काटा है। यहाँ पे दोस्तों आपको जो सब्जियाँ पसंद है वो ऐड कर सकते हैं। यहाँ मुझे जो सब्जियाँ पसंद है यहाँ पे मैं इसे डाल दे रही हूँ। प्याज थोड़ा सा यहाँ पतला पतला काटा उसे डाल दिया। यहाँ पे शिमला मिर्च मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा। उसके बाद थोड़ा तीखापन के लिए हमने डाला है हरी मिर्च। अगर आपको नहीं पसंद है तीखापन तो आप स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने गाजर भी डाल दिया है। ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि जो सब्जियाँ मैंने डाला वो आप भी डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर है, आप इसमें कोई सब्जियाँ कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पे ग्रीन और रेड यहाँ दोनों सॉस को मैंने डाल दिया है अच्छे से। अब इसका हम रोल करेंगे इस तरीके से, दबाते हुए करेंगे सब्जियों पे, आराम से करेंगे दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए रोल इसका बन के तैयार हो गया है एक का। अब इसमें पेपर लगा देंगे, जो मार्केट में आपको पेपर लगा के मिलता है ना, उसी तरीके का हम घर पे पेपर लगा देंगे। जैसे कि जो हम खाएंगे तब ये नीचे के मसाले जो होते हैं वो गिर जाएंगे, पेपर लगाने से गिरते नहीं हैं। उसके बाद ये देखिए नीचे से इस तरीके से पेपर को हम फोल्ड करेंगे। यहाँ देखिए दोस्तों ये फोल्ड हो गया। तो ये रहा एक पराठा हमने घर पे बना दिया, market jaisa दोस्तों ये बना हुआ है। देख के लग रहा है ना, लग ही नहीं रहा कि इसे मैंने घर पे बनाया है। तो आप भी दोस्तों इस egg roll को घर पे बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपने जो रोल बनाया था बना कैसा था। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे आपको एक नेक्स्ट वीडियो में।